अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको kaleji बनाना सिखाऊंगी। उसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने 1 kg बकरे की kaleji ले ली है और इसे छोटे पीसेस में काट कर मैंने Half Cup बेसन kaleji में शामिल करके अच्छी तरह से मिक्स करके आधे घंटे के लिए रख दी है, ताकि इसमें जो kaleji की स्मेल या हमक सी आती है वो ख़त्म हो जाए। मैंने kaleji को अच्छी तरह से धो लिया ताकि जो बेसन लगाया था वो उतर जाए। Half Cup मैंने दही का ले लिया है, 1.5 टीस्पून मैंने लाल मिर्च की ले ली है, 1 टीस्पून मैंने हल्दी की ले ली है, नमक हस्बे जायका ले लिया है, 3 सब्ज़ मिर्चें ले ली हैं, 3 टीस्पून मैंने मसाले की ले ली हैं, 1 टीस्पून मैंने काली मिर्च की ले ली है, 3 Table Spoon मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर लिया है। 2 मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए और इन्हें बारीक काट लिया है। 2 मैंने टमाटर ले लिए और उन्हें भी बारीक काट लिया है। थोड़ा सा कटा हुआ धनिया ले लिया है। अब एक पैन में Half Cup Oil शामिल करके Oil को थोड़ी देर गर्म होने के लिए रख दिया है। जब Oil थोड़ा सा गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। प्याज का कलर हम लाइट ब्राउन करेंगे, फुल आंच पे पकाएंगे। प्याज़ों का कलर लाइट ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें सारे स्पाइस शामिल कर देंगे। शामिल करके आधे मिनट के लिए पका लेंगे सारे स्पाइस को प्याज़ों के साथ। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करके एक दफ़ा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें टमाटर शामिल कर देंगे और सब्ज़ मिर्चें शामिल कर देंगे। टमाटर और मिर्चें शामिल करके एक दफ़ा इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें 1 कप पानी शामिल कर देंगे। उसके बाद kaleji शामिल कर देंगे। Kaleji शामिल करके एक दफ़ा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर कवर कर फिर कवर करके kaleji को पकने के लिए रख देंगे मीडियम से लो आंच पे। Kaleji को तब तक पकाएंगे जब तक इसका सारा पानी खुश्क नहीं हो जाता और इसका Oil लैदा नहीं हो जाता। वक्फे वक्फे से चेक करते रहेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि कलेजी का सारा पानी खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें दही शामिल कर देंगे। कलेजी में दही शामिल करके दही को अच्छी तरह एक दफ़ा मिक्स करके कवर करके पाँच मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे मीडियम आंच पे। पाँच मिनट के बाद कलेजी के सालन में हम धनिया शामिल कर देंगे और गरम मसाला शामिल कर देंगे थोड़ा सा एंड पे। इसके बाद इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। इसके बाद आपका सालन तैयार हो चुका है, आप इसे सर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कलेजी अच्छी तरह से गल गई है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरी और रेसिपी देखने के लिए। अल्लाह हाफिज़।